साथियों नमस्कार मैं सूर्या कुल्सरेष्ट असिस्टन प्रोफेसर इत्यास आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल सूर्या दा इस्टेडी मेरर में स्वागत करता हूँ साथियों इस चैनल के माध्यम से मैं आपको अपने 15 वर्षी अनुभव से कत्र किये गए सटीक वर साक्षपरक नोट्स आपके साथ साजा करूँगा जो कि आपको TGT PGT, सिविल सेवा, असिस्टन प्रोफेसर, UGC NET तथा साथ ही विश्विद्याली परिक्षाओं में भी समान रूप से यह उप्योगी रहेगा साथियों मैं आपको विश्वास दलाता हूँ, यह नोट्स पढ़ने के बाद आपको मुझे नहीं लगता किसी पुस्तक या अन्य कोई नोट्स के आवशक्ता पढ़ेगी आए आपका अधिक समय ना लेते हुए, अपनी इस वीडियो में क्या है खास यह बताता हूँ तो साथियों, इस वीडियो में मैं आपको इतिहास का एक सामाने पर चेदूँगा यानि कि इतिहास की प्राचीन भारती इतिहास, मंदेकालीन भारती इतिहास और आधुनिक भारती इतिहास, विश्व इतिहास इन सभी इतिहासों की स्रंखलाएं, यूट्यूब चैनल पर प्रिशित करने से पहले, मैं आपको इतिहास का एक सामने परचे देना उचित समस्ता हूँ, ताकि आपको सभी को ये मालूम हो, कि इतिहास का आर्थ, जनक, परिभाशा, महत, दोश, भाग, अंग, ये क्या है, हम हमें एक इतिहास प्रेमी होने के नाते, एक इतिहास का सिक्षक, छात्र होने के नाते, हमें इन बातों की जानकारी होने चाहिए, तो इस वीडियो में आप आज अर्थ, इतिहास का अर्थ आप देखेंगे, इसके बाद परिभाशा को देखेंगे, क्या है इसकी सटीक परि पिर जनक, यानि कि पिता जैसे बोलते हैं, इतिहास का पिता, इसके बारे में देखेंगे, इसके बाद आप इस वीडियो में प्राचीन तमुलेक, यानि कि इतिहास सब्द का या हिस्ट्री सब्द का प्राचीन तमुलेक कहां किया गया, ये देखना है, इसके बाद गोड, यानि कि महत तो दोश, इतिहास के दोश भी हैं साथियों, दोश कभी आप अध्यन करेंगे इसमें, और भाग या अंग तो आज इस वीडियो में आप लोग इतिहास के परचे के अंतरकत यह सब पढ़ने जा रहे हैं, जो कि बेसिक रूप से आपको पता होना चाहिए तो साथियों, इतिहास का अर्थ क्या है? इतिहास जो शब्द है, वो संस्कृत भाषा के इति, ह, आस, तीन अक्षणों से मिलकर बना है किस भाषा के? संस्कृत इतिकार्थ है, ऐसा, ह, कार्थ है, निश्चित रूप से, और आस कार्थ है, था तो इतिहास कार्थ हुआ, ऐसा, निश्चित रूप से था, यानि कि हुआ था, गटित हुआ था जिसके बाद हम परुषा देखते हैं परुषा ऐसी होने चाहिए जो मानव के लिए अपनी उपयोगता धर्शा है यान इतिहास की वो परुषा अधिक मानना रहेगी जो उसके गोड़ों के साथ साथ मानव के लिए इतिहास कितना उपयोगी है यह भी बताए तो इसकी एक सटीक परवाशा मैं आपके सामें लिखता हूँ अतीत का वह अर्ध्यन जो मानव के विवेक को जागरत करता है जिससे वह वरतमान में दायत तुबोध तथा अपने अविश्यका मार्ग दर्शन कर सके तो साथ ही वे इस परवाशा में आप ये पता करेंगे ये जान सकेंगे कि ये मानव के विवेक को जागरत करने वाला विशा है यानि कि अतीत में जो भी अच्छाई हैं हुई है या जो बुरी घटनाए हुई है उन से समझ कर सीख कर मानव अपना विवेक जागरत कर सकता है साथ ही विवेक जागरती के बाद मरतमान में उसे क्या करना है ये जानेगा और भविश्य में क्या करना है भविश्य को क्या रूप देना है और अपनी अच्छी बुरी योजनाओं को समय उजित कर सकेगा इसके बाद जनक की अगर हम बात करें इतिहास का जनक हेरोडोटस या हेरोडोटस को कहा जाता है ये एक ग्रीक इतिहासकार था ग्रीक यानि की हिंदी में इसको युनानी बोलते हैं हेरोडोटस ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था इसको अंग्रेजी में the histories कहते हैं इस पुस्तक में उसने अपने समकालीन हो रहे युद्ध इनान ईरान युद्ध का इसने वरण किया और इस युद्ध के वरण के लिए इस युद्ध के जानने के लिए इसने एक शब्द का प्रियुग किया था जिसका नाम था Historia मतलब जानना या खोजना यानिकि इस युद्ध के बारे में इसने जानने के लिए अपनी इस पुस्तक को लिखा और उस में ये वर्ड प्रियुग किया जो कि पुस्तक का भी नाम था हिस्टोरिया अर्था जानना खोजना मतलब युनान इरान युद्ध के बारे में जानने को लेकर इसने ये पुस्तक लिखी तो इसी हिस्टोरिया सब्द से हिस्ट्री जो अंग्रेजी का शब्द है वो बना और इसी का अर्थ इतिहास हिंदी में है तो बिक्षा करता हूँ आपको जनक यानि की जो हैरिडोट्स को कहा जाता है वो समझ में आया होगा इसके बाद प्राचीनतम उल्लेख कि अगर हम बात करें तो इतिहास शब्द का जो प्राचीनतम उल्लेख है वो अथर्ववेद के वरात्यक अंड में है जबकि हिस्ट्री शब्द का उल्लेख प्राचीनतम रूप से अपने गरीक रूप में हेरिडोट्स की पुस्तक हिस्टोरिया में ही है जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ तो हिस्ट्री शब्द का या हिस्टोरिया शब्द का जो प्राचीनतम निर्माढ है उल्लेख है वो हेलरोट्स की पुस्तक में मिलता है अब बात करते हैं गुरों के बारे में कितिहास के क्या गुर्ड है क्या महत्त है इतिहास का जो पहला गुड़ है वो अतीत का ग्यान इतिहास के माध्यम से हमें अपने अतीत का ग्यान पता चलता है और इसमें आप कह सकते हैं सब्वेता संस्कृति का ग्यान इसको आप इस तरह से भी अच्छे रूप में लिख सकते हैं अतीत का ग्यान या सब्वेता या संस्कृति का ग्यान हमें इतिहास के माध्यम से होता है यह इसका सर्व प्रमक को गुड़ या महत्व है दूसरा इतिहास का गुड़ है बिवेक जागरान जैसा कि प्रवाशा सही मैंने सपस्ट किया था आपको कि इतिहास विशय अतीत की अच्छी और बुरी घटनाओं को अपने अंदर समाहित की हुए है इनके अध्यन से क्या ये अच्छी थी या बुरी थी तो इनके अध्यन से मानव बर्तमान में अपना बिवेक जागरित कर सकता है और ये अपने बर्तमान में आप भिष्य में अपनी जो योजना है, अपनी जो कारशायली है, उसमें परवर्तन ला सकता है, सकारत्म परवर्तन. तीसरा, निरंतरता का वाहक, यहनि कि इतिहास निरंतरता का वाहक इसलिए माना जाता है, कि सिंदु सब्वेता, वैदिक सब्वेता में जो भी रिति रिवाच परमपराएं अपना ही जाती थी, आज उनको हम हो भो हूँ या थोड़े से परवर्तन के बाद अपनाते हैं, जैसे सिंदु सब्वेता में महिलाओं द्वारा सिंदूर लगाना, निल पोलिश का यूज करना, जूड़ा बांधना, यह सारी चीज़े वहाँ प्रयोग में लाई जाती थी, और आज भी महिलाएं प्रयोग में ला रही हैं, वहीं अगर बात करें, दूसरा वैदिक उध अतीद में होता था और आज भी उन्हें हम किसी परवर्तन के बाद या यूँ ही प्रिक्रिया में लाए हुए हैं, चौथा, सामाजिक नियमों का आधार, आज हमारे समाज में काफी नियम हैं, जैसे हम अच्छा करेंगे तो हमारे साथ अच्छा होगा, जैसे सम्मू में अगर हम रहेंगे, एकत्र होकर रहेंगे, तो फाइदेमंद रहेगा, अनिथा कहतक रहेगा, तो ये सारे जो नियम हैं, सामाजिक नियम आज जो चल रहे है वो अतीत की गटनाओं से ही प्रिरित होकर बनाए गए है अन्य विश्यों के अधिन में सहायक इतिहास अन्य विश्यों के अधिन में भी सहायक है आप भूगोल पढ़ रहे हों, समाशास्त पढ़ रहे हों, राजनीती शास्त पढ़ रहे हों तो आपको इतिहास की थोड़ी बहुत मदद लेनी पड़ेगी, जैसे अगर आप राजनीती शास्त्र का ध्यन कर रहे हैं, तो उसमें विचारक हैं, वो विचारक इतिहास में जन्मे थे, और उन्होंने अपनी एक विचारधारा वहां दी थी, तो इतिहास में उस विचारधारा का विशेस महत तो रहा होगा, और वही विचार, वही विचारधारा राजनीती शास्त्र में भी आपके लिए पढ़ने के लिए रख दी गई, और अगर अन्य विश्य जैसे शमाज सास्त्र भी वही विचारदारा है जिनोंने इतिहास में अपना नाम किया और एक प्रभाब में रही फिर यही विचारदारा आप सभी के समाज सास्त्र या अन्य रूप में देखी गई भूगोल की बात करें तो जलवायू के बारे में बताना हो या हमें किसी छेत्र विशेस के खानपान के विशेम बताना हो तो हमें वहां का इतिहास देखना होता है या आकर वहां क्या क्या हुआ कैसे कैसे होता था जो भी हम वहां के छेत्र का एक पैनोर्मा बताना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमें इतिहास की आवशकता है नच्छत्र के बारे में जो ग्यान था यह तो काफी विशेस महत तो है इतिहास का भूगोल के लिए कि नक्षत्र के बारे में हमें प्राचीनतम जानकारी इतिहास से ही प्राप्त होती है आरे भटे बरामे ब्रहम गोपत यह भी खगोल विद्ध हुए उन्होंने भूगोल के इनी नक्षत्रों के बारे में पहली बार बताया था तो अन्य विश्यों के धिन में भी ये सायक है अगला देखें तो मान भी ये द्रिस्टी कोण में विस्तार इतिहास से मानभ के द्रिस्टी कोण में विस्तार आता है यानि कि इतिहास में कोई भी घटना क्या, क्यूं, कब, कैसे इन सभी आधारों पर हमें अध्यन करनी होती है जिससे मानभ के द्रिस्टी कोण में विस्तार आता है साथवा तर्क में विर्द्धी यहने कि इतिहास एक ऐसा विशह है जो ये दिसाक्षुपलब्द है तो ही उस तथे को अपने अंदर अपने भीतर वो लिखता है अन्य था तर्क के अभाव में उस तथे का इतिहास में कोई महत्व नहीं रह जाता है तो तर्क प्रधान विशह होने के कारण तेहास मानव में भी यही विचार भरने का प्रयास करता है कि मानव भी तर्क शील बने आठवा मानव प्रगती में सहयक यानि कि इतिहास मानव प्रगती में सहयक कैसे है इतिहास में विभिन शासकों, सब्वेताओं, संस्कृतियों हर एक इतिहास में उपलब्द विक्ती विचार ने क्रमशह प्रगती प्राप्त की जैसे कोई सब्वेता है वो प्रगती प्राप्त करती है कोई शासक है धेरे धेरे अपने सामराज्यू का विस्तार करता है अपनी योजनायादी का प्रचलन करता है से हमें यह शीखने को मिलता है कि हमें इतिहास में इनी तरीकों की तरह प्रगती के लिए आगे बढ़ते रहना चाहिए तो साथियों ये मैंने आपको आठ इतिहास के गुड़ बताए अब बात करते हैं दोषों की कि इतिहास के क्या दोष है तो एक इतिहास कार्ध्यन करता होने के नातिग आप गोड़ों के साथ बारे में पता होना चाहिए क्योंकि सामाने रूप से भी और इंट्रिब्व्यू में भी आपसे पूछा जा सकता है इतिहास तो आप पड़ लेते हैं इतिहास के महत्तु को तो जानते होंगे लेकिन इसके दोश क्या है तो ये भी आपको पता होना चाहिए दोश पहला इतिहास का जो सबसे बड़ा दोश है मत भेदों का संग्रहाक इतिहास में बहुत से ऐसे गटनाएं हुई हैं, विचार हैं जिससे बरतमान में इदे उनको देखा जाए तो मत भेद होने की पूरी समाबना रहती है जैसे बर्साई की संधी उसी संधी की शर्तों को तोड़ने के लिए हिटलर ने अपने प्रयास सुरू कर दिये और वो प्रयास इतनी गंभीरता और इतने वेक से किये गए कि दुतिय विश्युद के दरवाजे पर विश्यु आखड़ा हुआ साथ ही और भी उदारण है जैसे भारत पाकिस्तान के बारे में आज भी कहते हैं कि विवाजन किसने कराया और वहीं कई धार में कोई काराण देता है तो ये मतभेद हमें इतिहास के गर्व में देखने को मिलते है दूसरा कहीं कहीं साक्ष या तत्थियों का अभाव कहीं कहीं साक्ष या तत्थियों का अभाव इतिहास में ये चीज बहुत देखी गई है कि इतियास में कहीं कहीं साक्ष या तथ्य है ही नहीं जैसे चातरों ने काफी बार मुझसे मेरे फेजुक पेज पर पूछने का प्रयास किया कि कलिंग युद्ध के समय असोक वहाँ पर किशासक से लाड़ा था तो इस प्रशन का उत्तर कहीं सटी ग्रूप से ही नहीं तो कोई साक्ष नहीं प्राप्त हुआ है तो इस पर कोई भी तथ्य कैपाना मुश्किल है वहीं हम बात करें कुशाड काल से पहले की पाटल पुत्र में वहाँ किस राजवन्स का शासन था तो सटी इसका भी कोई उत्तर प्राप्त नहीं है अन्य भी उदारण है जैसे महावीर स्वामी जी के जन्म को लेकर ये भी प्रशन पूछे गए हैं मुझे क्योंका सही जन्मतिति क्या है तो इसके बारे में भी कोई कंफर्मेंस अभी नहीं है पांच सो निन्यानवे इसा पूर्व है या पांच सो चालिस इसा पूर्व है तो अभी इन प्रशनों का उत्तर एतिहास में खोच पाना बड़ा मुश्किल है तीसरा दोश एतिहासिक वस्तुनिष्ट था की समस्या ये भी बहुत गंभीर दोश है की इतिहासिक वस्तुनिष्ट था यानि की इतिहास को हू बहू जैसा है वैसा लिखने की समस्या ये नहीं हो पाता इतिहास में क्योंकि कोई भी लेखक जो अतीत में हुआ है और वरतमान में भी ऐसा माना जाता है की कोई भी लेखक इतिहास लिखते समय किसी ना किसी विचारदारा किसी ना किसी राजनी तिक दल किसी ना किसी शार्षक और किसी वातावरणी कारक से अवश्य प्रवाबित होता है तो वहाँ इतिहास निस्पक्ष नहीं रह जाता यही समस्या हमें देखने को मिलती है जैसे हम बात करें मैगस्थनीज की मैगस्थनीज ने भारत में दासपर्था का ना होना बताया था और भी उसने ब्रामक वर्णन दिये तो जैसे वो युनान का रहने वाला था तो वहाँ पर दासों के साथ अच्छा ब्यवार किया जाता था और यहाँ पर जब उसने देखा दास तो थे यहाँ पर लेकिन उसने देखा यहाँ तो ब्यवार अच्छा होता है उनसे तो लगता है यहाँ दासपर्था है ही नहीं जबकि असल में भारत में दासपरता थी तो एक ये ब्रहमक वरणन मैं आपको कुछी उधारण दे रहा हूँ टॉपिक बढ़ाना हो जाए आपको उधारण इत्हास मेसेज के रोड़ सकते हैं और भी देखा कें जैसे जियाउद्दीन बर्नी जियाउद्दीन बर्नी जियाउद्दीन बर्नी ने मुहमब्ध मिन तुकलक की धर्मिक निती की बड़ी हलोचणा की है और उसका अतिश्योक्ति पूर्ण वरणन नकारात्मा कुरूप से भी किया हुआ है क्योंकि वह है कट्टर मुस्लमान था जबकि मुहम्मद बिन तुगलक इंदू-मुस्लिम या अन्य धर्मा को बराबर मानकर अपना शासन पर शासन चलाता था तो इस प्रकार के कई उधारान आपको देखने को मिल जाएंगे कि जहां पर लेखक ने बातावरणिय कारकों से प्रभावित होकर इतियास का लेखन किया है तो साथियो आपने अभी गोड़ दोश का यद्धिन किया और इसके बाद हम अब देखते हैं इतियास के भाग या अंग के बारे में इसके बारे में चात्रों को बहुत ज्यादा भारती इतियास मद्य भारती इतियास आदुनिक बारती इतियास यह सब होते जैसा नहीं है यह यह भाग नहीं होते हैं यह तो हम भारत के नुफसार देख रहे हैं तो आईए देखते हैं इतिहास के कितने भाग है या कितने अंग है अंग या भाग तो इतिहास के कितने अ प्राग एतिहासिक काल या प्राग एतिहासिक प्राग एतिहास भी बोल सकते हैं लेकिन चूकि हम काल बद्दिस का ध्यान करते हैं तो हमने काल यहां चोड़ दिया है आद्य एतिहासिक काल और तीसरा एतिहासिक काल प्राग्यातियासिक काल, आध्यातियासिक काल और एतियासिक काल इन कालों की क्या परिवाशा है? वो मैं आपको इस conceptual तरीके से बताता हूँ यानि कि लिपी, पढ़ी और उत्खनन इसको हम खुदाई भी कहते हैं प्राग्यातियासिक काल में लिपी का प्रचलन नहीं था जिसकारण वो पड़ी भी नहीं गई होगी और इस काल का अध्यान प्रमुक्त है उत्खनन या खुदाई पर आधारित है इसके बाद आध्यातियासिक काल इसके बारे में अगर बात करें तो परवाशा ये बनेगी इस काल में लिपी थी लेकिन वो पड़ी नहीं गई और इसका भी अध्यन मुख्य रूप से उत्खनन पर ही आधारित है लिपी इस काल में देखते हैं इस काल में लिपी थी और वो पड़ी भी गई और उत्खनन के आधार पर भी हम इस काल के बारे में जानकारी ग्याद कर सकते हैं यानि कि वह है काल जिसमें लिपी थी और उसका पड़ना भी संबब हुगा तथा उत्खनन के आधार पर भी हम इस काल के बारे में जान सकते हैं इसका अगर हम टाइम पीरिड देखें तो 25 लाख इसा पूर्व से 3000 इसा पूर्व तक ये वाला काल 3000 इसा पूर्व से 600 इसा पूर्व तक और ये 600 इसा पूर्व से अब तक या कहीं कहीं इसको 1964 भी दिया है पाठी कर्मों मैं देखता है ये 1964 इसवी ही दिया हुआ है अब इस काल का पुन है तीन भगों में विवाजन है यहने कि पूरा पाशान काल इस काल को पाशान काल भी कहते हैं क्योंकि पत्थरों का यहां ब्यापा ग्रूप से प्रियोग हुआ था पूरा पाशान काल दूसरा मध्य पाशान काल और तीसरा नव पाशान काल ठीक पूरा पाशान काल पुन है तीन भागों में विवक्त रहा पूर्व या निम्न पूरा पाशान काल इसका टाइम पीरिट पच्चिस लाक इसा पूर्व से नौ लाक इसा पूर्व तक रहा इसके बाद मध्य पूरा पाशान काल इसका टाइम पीरिट नौ लाक इसा पूर्व से चालिस हजार इसा पूर्व तक रहा और उच्च पूरा पाशान काल चालिस हजार इसा पूर्व से दस हजार इसा पूर्व तक रहा मध्य पाशान काल की बात करें तो दस हजार इसा पूर्व से साथ हजार इसा पूर्व तक इसका काल रहा और यह नप पाशार काल साथ हजार इसा पूर्व से तीन हजार इसा पूर्व तक रहा कहीं कहीं है चार हजार भी लिखा हुआ है तो आपको परिशान होने क्या वशक्ता नहीं है 1500 वर्ष का यहां उपर नीचे अप डाउन चलता है क्योंकि साक्ष जैसा कि मैंने तेहास के दोशों के बारें बताया कि साक्ष का कहीं कहीं ना पाया जाना भी है तो कहीं किसी और काल के भी साक्ष किसी विशिष्ट काल में भी हमें प्राप्त हो जाते हैं भूमि संसतर से इसके बाद आध्यातियासे काल की बात करें तो इस काल में हमें दो तीन सब्वेता है करमशय दिखाई देती हैं जैसे सबसे पहले तामरपाशाड़ सब्वेता साथियो तामरपाशाड़ सब्वेता को प्रथम इस्थान पर लिखना क्योंकि हडपा सब्वेता और उसके बाद वैदिक सब्वेता साथियो तामरपाशाड़ सब्वेता को प्रथम इस्थान पर लिखना उप्युक्त है यद्यपी यह विक्सित हडपा और वैदिक सब्धा के कालों के समान अंतर हुई थी लेकिन तकनी की रूप से इसको यहाँ पर लिखा जाना ही उचित है क्योंकि तावे की खोज काफी पहले हुई थी क्योंकि ये सब्धा शुरुवात जो प्रतीक है वो तावा की है ये कासा और ये लोहा और पहली बार प्रियोग में लाई गई तो इस काल में तावे का और पत्थर का प्रियोग होता था जिस कारण इसको तामरपाशार सब्धा कहा गया इसका काल 3000 इसा पूरुव से लगभग 700 इसा पूरुव के आसपास है जोर्वे संस्कृति तक भी इसके साक्षे मिले हुए हैं अब अगली सप्रिता लगभग 2800 इसा पूरुव से 1750 इसा पूरुव तक और ये 1500 इसा पूरुव से 600 इसा पूरुव तक हमें वैदिक सप्धा के साक्षे प्राप्त होते हैं अब इसके बाद हम इसको देखें तो 600 इसा पूरुव से 750 इसा पूरुव तक का एक टाइम पिरिड हम इसमें से निकाल सकते हैं क्योंकि कहीं कहीं विश्विध्याली परिक्षाओं में केवल इतने ही भाग को प्राचीन भारत के रूप में जो राजनितिक इत्यास है वो इतना ही दर्शाय गया है लेकिन चुकि वह राजनितिक है तो उप्योगता है इसके बाद 750 इसवी से 707 इसवी और 707 इसवी से आप 1964 कह सकते हैं या आप तक कभी प्योग कर सकते हैं एक ब्यापक दस्टेकोण अब तक ठीक रहेगा लेकिन एक उप्चारिक रूप से अधिकतर इतिहास का सलेव से 1964 तक ही हुआ करता है तो साथियो इस काल को बोला जाता है मध्यकालीन भारतिये इतिहास इस काल को बोला जाता है आधुनेक भारतिये इतिहास और यहां से लेके यह संपूर्ण काल विश्विद्याली परिक्षाओं को छोड़कर यहां से लेके इतना संपूर्ण काल प्राचीन भारतिये इतिहास काहा जाता है जिसमें 25 लाख हिसा पूर्ण से लेके 750 इश्वि तक का संपूर्ण इतिहास रखा जाता है तो अपेक्षा करता हूँ साथियों कि आपको इतिहास के अंग या भाग समझ में आए होंगे आपको इतिहास के अंग या भाग के रूप में यह नहीं कहना है कि प्राचीन भारतिये इतिहास, मंदेकालिन भारतिये इतिहास और आतुनिक भारतिये इतिहास इतिहास के अंग्या भाग इस इस्तर पर आपको बताने है प्राग इतिहास, आद्य इतिहास और एक इतिहास, इतिहास एक काल तो आज की वीडियो में साथ ही हो बस इतना ही अगली वीडियो मैं आपको मद्यकालिन भारती इतिहास के बारे में एक टॉपिक के बारे मैं आपको बताऊंगा तो आपको ये वीडियो कैसे लगी अभश्चे बताएं कमेंड बॉक्स में साथ ही अपनी पृत्करी आएं भी अभश्चे दें ताकि मैं उनके आधार पर अपनी वीडियो को और बहतर और आपके लिए अधे कुपियो की बना सकों गन्यवाद